हेलो एवरीवन, मैं पूनम आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए छोले भटूरे की रेसिपी लेकर आई हूँ, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम भटूरे को रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है तीन कप मैदा, तो यानी कि साढ़े सात सौ ग्राम मैंने यहाँ पर मैदा लिया है। अब हम डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक, साथ में यहाँ पर डालूंगी एक बड़ा चम्मच से चीनी पाउडर, आप चाहे तो साबुत चीनी भी डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और साथ में यहाँ पर डालूंगी दो बड़े चम्मच से सूजी यानी कि रावा और साथ में यहाँ पर डालूंगी ऑयल फोर टेबल स्पून। अब हम सभी को अच्छी तरह से करेंगे यहाँ पे मिक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप बेकिंग सोडा को आप यहाँ पर हाफ टी स्पून का यूज़ कीजिएगा, क्योंकि हमेशा इसमें बेकिंग पाउडर ज़्यादा रहते हैं, बेकिंग सोडा कम रहते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप दही, आप यहाँ पर चाहे तो डेढ़ कप भी डाल सकते हैं। अब हम बढ़िया से इसे करेंगे मिक्स, जितना हो सके हम दही से इसे हम डो बनाएंगे। फिर ज़रूरत के अनुसार हम यहाँ पर पानी को ऐड करेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला था, मैंने डो बनाकर रेडी कर लिया है। अब हल्का सा तेल लगा के रख देंगे ढक के। तो तेल लगाने से ये होते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि जो ऊपरी परत होती है वो सूखने पाते हैं, थोड़ा सॉफ्ट रहते हैं, इसलिए यहाँ पर तेल यूज़ किया जाता है। तो मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से तेल को अच्छी तरह से मिक्स किया है। अब इसे हम ढक के रख देंगे। छः से सात घंटे के लिए मैं यहाँ पर इसे रख दूँगी फर्मेंट होने के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ काबुली चना chole बनाने के लिए। तो काबुली चना को मैंने पहले ही पानी में भिगो कर रख दिया था रात को ही, तो अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब इसे हम प्रेशर कुकर में डाल के इसे हम दो से तीन सीटी इसे लगा के इसे हम बॉईल कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर दो गिलास पानी डाल रही हूँ और मैंने कुकर का ढक्कन किया है बंद। अब हम गैस पर चढ़ा देंगे इसे बॉईल होने के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चने जो है अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, चेक करके देखिए परफेक्ट यहाँ पर बॉईल हुई है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप chole की तैयारी करती हूँ। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया है सरसों तेल। तो तेल जैसे गर्म हो जाएगा उसमें डाल देंगे जीरा, तेज़पत्ता और साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो पीस प्याज। आप चाहे तो यहाँ पर तीन भी डाल सकते हैं। तो प्याज को हमें यहाँ पर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से पहले भून लेना है। तो हल्का यहाँ पर भुना गया है। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। इसे प्याज में डालने से अच्छी कलर आती है। अब मैं डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली के पेस्ट। तो इसे भी हम करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। आप चाहे तो यहाँ पे क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर पेस्ट दो पीस, साथ ही मैं डालूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब हम बढ़िया से इसे करेंगे मिक्स। और थोड़ा देर भूनने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गोलकी पाउडर हम डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा क्वांटिटी कम रखी है। अब इसे हम ढक देंगे बढ़िया से मसाला भूनने के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पाँच से छः मिनट के मसाले को भूना है। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मसाले यहाँ पर भुन के रेडी हो गई है। अब इसे हम ढक देंगे, दो मिनट के लिए फिर से पकाएंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से मसाले भून चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी बॉईल की हुई चना यानी कि chole. आप सभी को हम अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर किया है अच्छी तरह से मिक्स। अब इसे हम ढक के दो मिनट के लिए मसाले में चने को पका लेंगे।
तो बस यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। चलिए मैं अब दिखाती हूँ आप चेक करके। तो मसाले के साथ ही मैंने यहाँ पर चना को दो मिनट भून लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो पानी यहाँ पर ठंडा यूज़ नहीं करना, हल्का सा गुनगुना पानी यहाँ पे यूज़ करना है, क्योंकि चने बॉयल हैं। अगर ठंडे पानी देंगे तो क्या होगा, चने कड़क हो जाएँगे। तो बस मैंने यहाँ पर एक बॉयल लगाने के बाद मैं यहाँ पर chole मसाले को डाल रही हूँ वन टीस्पून। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो बड़ी चम्मच से टमाटो केचप। आप चाहे तो यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अगर ये नहीं है तो भी चलेगा फ्रेंड्स, आप बना सकते हैं। अब साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ धनिया पत्ता, आप चाहे तो यहाँ पर थोड़ा और ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ पे भटूरे का डो जो मैंने लगाई हुई थी वो देखिए पहले से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर बढ़ गई है। तो देखिए बहुत ज़्यादा जालीदार हुई है आटा डो, देखिए मैं दिखा रही हूँ। और मैंने यहाँ पे हल्के हल्के हाथों से इसे हल्का सा इसे सॉफ्ट करना है और छोटे छोटे गोले बना के इसे हम भटूरा बनाएंगे। आप यहाँ पर चाहे तो बड़े बड़े पीसेस में बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ज़्यादा बड़े पीस नहीं बना रही हूँ। और तेल को मैंने यहाँ पे गर्म करके रखी हुई थी पहले से। तो पहले हम थोड़ा सा डालेंगे आटा का डो। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पे फूल गई थी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी भटूरे जो मैंने बेल के रखी हुई थी। और कलची से हल्का हल्का इस तरह से आप थोड़ा सा फ्रेश करते रहिएगा तो बढ़िया सा यहाँ पर फूल के रेडी होगी भटूरे। देखिए बहुत अच्छे से यहाँ फूल चुकी है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब सेम भी मैंने यहाँ पर बेल के रखी हुई थी, बस उसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो सभी को मैं चलिए मैं आपको दिखाती हूँ बना के। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर भटूरा गर्मा गर्म बन के रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में फ्रेंड्स, एक बार बना कर ज़रूर से ट्राई करें। और साथ ही chole देखिए बहुत कमाल की बनी है और भटूरे भी देखिए फुली फुली बनी हुई है। अगर काले chole बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि रेस्टोरेंट में बनाए जाते हैं, ढाबे में बनाए जाते हैं, तो आप लोहे की कढ़ाई में बनाएं, ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पे काले chole बन जाएगी। अगर मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चैनल को, और साथ में अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगी और रेसिपी आप देख पाएंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा भटूरे सॉफ्ट बनी है, chole के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। आप रेस्टोरेंट में खाने के बजाय अपने घर में ट्राई करें, हेल्दी तरीके से खाएं, कम खर्चे में खाएं। Thank you, bye bye.